नमस्ते, मैं हूं आचार्य प्रतिष्ठा। महामारी के इस विषमतम काल में एक चीज़ तो मनुष्य को समझ में आ गई और वो ये कि उसका स्वास्थ्य उसकी टॉप प्रायोरिटी होना चाहिए। ये भी समझ में आ गया कि ऑक्सीजन कितनी महत्वपूर्ण है और ये भी समझ में आ गया कि जितनी महत्वपूर्ण ऑक्सीजन है उतना ही महत्वपूर्ण आपके लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाना है, यानी फेफड़ों की क्षमता को बढ़ाना है, जिससे आप मैक्सिमम ऑक्सीजन का इंटेक कर सकें। अस्थमैटिक पेशेंट्स, ब्रोंकाइटिस के पेशेंट्स या लंग्स की किसी भी समस्या से जूझ रहे पेशेंट्स के लिए बहुत बहुत आवश्यक है कि वो नियमित रूप से गोमुख आसन का अभ्यास करें। गोमुख यथा नाम तथा गुणा। योग की सुंदरता यही है कि आप नाम से ही पता कर सकते हैं कि उसके क्या फ़ायदे हैं, क्या गुण हैं। गो यानी गाय और मुख यानी फेस, तो इसलिए इसको अंग्रेजी में काउ फेस भी कहा जाता है। लेकिन हम जो योग के मौलिक नाम हैं, अभ्यास के मौलिक नाम हैं, उनको ट्रांसलेट नहीं करना चाहिए, उनको उन्हीं नामों से पुकारना चाहिए। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आपके नाम को कोई अंग्रेजी में ट्रांसलेट कर दे तो आपको अच्छा नहीं लगेगा। हाँ, उसका मीनिंग समझा दीजिए, पर जो नाम है उसका हमें उस ही नाम से बुलाना चाहिए। गोमुखासन का अभ्यास, गाय के मुख जैसी आकृति हम बनाते हैं और गाय क्या होती है? सबसे पीसफुल प्राणी होती है, सबसे शांत प्राणी होती है, जो सिर्फ देती ही देती है। इसी प्रकार से जिन लोगों को गुस्सा बहुत आता है, जो क्रोध बहुत करते हैं, जो शॉर्ट टेम्पर्ड होते हैं, उनके लिए भी ये रामबाण का कार्य करता है, क्योंकि ये उनको शांत कर देता है। और जितने शांत आप रहेंगे उतने ही गहरी सांस आप ले सकते हैं। जितने क्रोध में आप रहेंगे आपके फेफड़ों की क्षमता कम हो जाती है और आपकी ऑक्सीजन का इंटेक कम हो जाता है। आपने देखा होगा ना, जब आप गुस्सा करते हैं, जब आप बहुत गुस्से में होते हैं तो आप हाँफने लगते हैं, आप शॉर्ट ब्रेथ हो जाती है आपकी। गोमुखासन का नियमित अभ्यास करेंगे तो फेफड़ों की क्षमता बढ़ेगी, ऑक्सीजन का मैक्सिमम इंटेक होगा और उसके तो लाभ ही लाभ हैं। ये आज हम सब जानते हैं कि जितना मैक्सिमम ऑक्सीजन का इंटेक हम कर सकें वो लाभकारी है। कैसे करना है गोमुखासन? गोमुखासन के लिए इस प्रकार से हम अपने पैरों को सामने की ओर फैला देते हैं। इस स्थिति में आकर के बाएं पैर को ऐसे फोल्ड करना कि बाईं एड़ी दाएं हिप को छू जाए और दाएं पैर को ऐसे फोल्ड करना कि दाएं एड़ी बाएं हिप को छू जाए और दोनों पैरों का जो आकृति है वो देखिए गाय के मुंह जैसी हो गई है। और आपको बता दें कि हमारी महान सभ्यता में जब टेबल चेयर नहीं होते थे, इस पर रख करके लिखा भी जाता था। तो आप बच्चों को भी सिखाइए कि ये नेचुरल टेबल है, इसमें बैठेंगे अपना कार्य भी करते रहेंगे, कमर भी बिल्कुल सीधी रहेगी, पॉस्चर भी अच्छा रहेगा। तो इस स्थिति में बैठना। अब जो पैर ऊपर है यानी दायां पैर ऊपर है तो दायां हाथ ही ऊपर से पीछे जाएगा और जो पैर नीचे है यानी बायां पैर नीचे है तो बायां हाथ नीचे से पीछे जाएगा और आपस में इन्हें मिला देंगे।
कुछ लोग हो सकता है पीछे हाथों को ना मिला पाएं, तो हाथ मिलाने के चक्कर में ऐसे झुक नहीं जाना, कमर को बिल्कुल सीधी रखना। इस स्थिति में आप देख रहे हैं कि सीने का पूरा एक्सपेंशन है। इस स्थिति में आंख बंद करके पांच बार गहरा सांस लेना, ऐसा पांच बार करेंगे और फिर हाथों को वापस ले आएंगे। अब इसको हम दूसरे पैर से दोहराते हैं, यानी कि दाएं पैर को नीचे कर लिया, बाएं को ऊपर कर लिया, और जब बायां पैर ऊपर है तो बायां ही हाथ ऊपर से पीछे जाएगा और दायां हाथ नीचे से पीछे जाएगा। आपस में मिलाना और पांच बार पूरा गहरा श्वास, ऐसा पांच बार करेंगे। हाथों को वापस ले आएंगे, पूरे शरीर को ढीला छोड़ देंगे, प्रयत्न शैथिल्यम, एब्सोल्यूट रिलैक्सेशन। गोमुखासन का अभ्यास आपको कम से कम चार से पाँच बार करना चाहिए। ये भी ध्यान रखें कि माँ प्रकृति जो हमें सिर्फ देती ही देती है, योग का अर्थ ये नहीं है कि हम सिर्फ अपने स्वास्थ्य के लिए अभ्यास करें, हमें आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए भी कुछ करके जाना है। और योग ही हमें संयोग भी सिखाता है और योग ही सिखाता है कि हम योगी तो बने ही, उपयोगी भी बने। तो इसलिए आप जितना हो सकता है वृक्ष लगाएं। अगर नॉर्मल डेज़ में नहीं आपको लगता है कि ये तो मुश्किल काम है, तो आपके जो स्पेशल डेज़ होते हैं, जैसे आपकी बर्थडेज़ हैं, एनिवर्सरी हैं, या जो भी खास दिन है, उसमें अगर आप दान करना चाहते हैं तो सबसे बड़ा दान आप वृक्ष लगाइए, ताकि आप आने वाली पीढ़ियों के लिए सबसे बड़ा गिफ्ट दे करके जा सकें। योगी बने, उपयोगी बने, सहयोगी बने, निरोगी बने।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.